दोस्तों नमस्कार, फटाफट अपने आंसर मिला लीजिए। क्वेश्चन का हल, सारे उत्तर हमारे पास मिल चुके हैं। देखिए हम लोग देखते हैं बारी बारी से क्वेश्चन के आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर वन आपके पास, देखिए सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो क्वेश्चन आपके पास तंत्रिका, दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं, तो सिनेप्स कहेंगे दोस्तों से। तो ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। फिर आप, आपके पास क्वेश्चन है, एक समीकरण है आपके पास F E two O three plus two A I is equal to और है ना A one A I two O three plus F E, ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विस्थापन अभिक्रिया है ये। कौन सी है? विस्थापन अभिक्रिया। फिर आपके पास क्वेश्चन नंबर थ्री, अपच का उपचार करने के लिए निम्नलिखित में से किस औषधि का उपयोग होता है? तो आंसर हो जाएगा आपका एंटासिड। ठीक है दोस्तों, एंटासिड ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट है आपके पास, लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि उप-, उपयुक्त है? तो आंसर हो जाएगा आपका जिंक की परत चढ़ाकर, है ना, जिंक की परत चढ़ाकर आप लोग लोहे को जंग से बचा सकते हो। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव आपके पास, ब्यूटेन चतुर्कार्बन यौगिक है जिसका प्रकार्यात्मक समूह किस समूह से है? ये कीटोन समूह से है। ठीक है, तो ऑप्शन, ऑप्शन नंबर आपको सी आंसर हो जाएगा आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है दोस्तों, पायरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाइऑक्साइड जल तथा ऊर्जा देता है और यह क्रिया होती है, कौन सी क्रिया होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में। ठीक है, कहाँ होती है ये? माइटोकॉन्ड्रिया में। ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। उम्मीद है आपने ये सभी के सभी सही से लगाए होंगे। चलिए नेक्स्ट बच्चों, आ, आपको यहाँ क्वेश्चन पेपर इंग्लिश में भी है तो आप लोग इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं। The gap between two neuron is called synapse. Next आपके पास समीकरण जो दिया है, ठीक है, इट इज इट, ये हो जाएगा आपका, है ना, इसका आंसर क्या है यहाँ पर देखो विस्थापन अभिक्रिया। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका इंग्लिश में देखो displacement reaction. Question number three है, which one of the following type of medicine is used for treating indigestion. ठीक है, तो यहाँ पर एंटासिड हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है आपके पास question, which, which of the following method is suitable for preventing an iron frying, frying pan from rusting, तो applying coating of zinc. Okay दोस्तों, नेक्स्ट है कीटोन आपका आंसर है ना, butane is four carbon compound with functional group ketone. Next है दोस्तों आपके पास क्वेश्चन है आपके पास, the breakdown of pyruvate to give carbon dioxide water and energy, this reaction take place in mitochondria. Okay चलिए खाली स्थान है, रिक्त स्थान भरिए। तो विभवांतर की माप एक यंत्र द्वारा की जाती है जिसे क्या कहते हैं? वोल्टमीटर। यहाँ पर वोल्टमीटर भरा होगा आपने। ठीक है, नेक्स्ट है लघु पतन के समय परिपथ में विधि धारा, विद्युत धारा का मान बढ़ जाता है दोस्तों, इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, हमारे द्वारा उत्पादित कचरे का निपटान एक गंभीर पर्यावरणीय समस्या है। ठीक है, नेक्स्ट है आपके पास सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम यानी न्यूनतम, ठीक है, अल्पतम दूरी लगभग 25 सेंटीमीटर होती है दोस्तों, ठीक है, 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है? नीला प्रतीत होता है, ठीक है दोस्तों। विद्याई ओ सॉरी विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक वॉट होता है, ठीक है। ये खालिस्तान आपको भर रहा था यहाँ पर, इंग्लिश इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश मीडियम में देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग आसानी से कर सकते हैं इन्हें, है ना। हिंदी वाला ही आपको इसमें बढ़ना है, जैसे बढ़ जाता है तो वहाँ इंक्रीज लिख देना है। पर्यावरणीय को नेचुरल 25 सेंटीमीटर, नीला को ब्लू, वॉट को वॉट, वोल्टमीटर को वोल्टमीटर कहते हैं। चलिए नेक्स्ट है सत्य असत्य। पहला क्वेश्चन है उष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया में उष्मा का अवशोषण होता है, बिल्कुल सत्य है। दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती है, असत्य है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग अग्निशमन के लिए किया जाता है, बिल्कुल सत्य है, सत्य घटना है, ठीक है। वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अप अपघटित हो जाते हैं जैव निम्नीकरण कहलाते हैं, ठीक है। डीएनए का पूरा नाम जो है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड होता है, बिल्कुल सही है, अम्ल को एसिड बोलते हैं तो ये बिल्कुल सही है। हाइड्रा को कई टुकड़ों में काट दिया जाए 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 तथा प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर पूर्ण जीव का निर्माण करता है, इसे पुनर् पुनरुत्थान कहते हैं, बिल्कुल सत्य घटना है दोस्तों, ठीक है। इंग्लिश में भी वही होगा, सत्य असत्य तो सेम होना है, ठीक है, बट बस लैंग्वेज का डिफरेंस है, ठीक है। तो यहाँ सत्य असत्य देख लीजिएगा आप लोग, ये देखो यहाँ एसिड आ गया तो बिल्कुल ये डीएनए का फुल फॉर्म आ गया ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है दोस्तों जोड़ी मिलाइए, तो जोड़ी मिला लो। पहला हो जाएगा लिंग गुणसूत्र युग्म है, तो एक्स वाई है ना, गुणसूत्र वहीं पर युग्म होगा, जोड़ा हो जाता है दोस्तों। सेकंड है इंसुलिन, इंसुलिन क्या होता है? रक्त में शर्करा का नियमन, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है संगमरमर, क्वेश्चन नंबर थ्री संगमरमर, ये हो जाएगा सी ए सी ओ थ्री है ना, कैल्शियम कार्बोनेट। नेक्स्ट है सिरका, सिरका मिलेगा आपका एसिटिक अम्ल से, ओके। नेक्स्ट है ब्रोमीन, ब्रोमीन मिलेगा आपके, ये द्रव अधातु है, द्रव अधातु है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है बेंजीन, बेंजीन मिलेगा दोस्तों आपको सी सिक्स एच सिक्स से, okay. Same match the column in English also, ठीक है, आप लोग इसमें भी मैच कर सकते हो, सेम होगा, कोई अलग डिफरेंस नहीं है। चलिए एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो पहला है एमआरआई का पूरा नाम तो मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, ठीक है दोस्तों, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। ये क्वेश्चन आउट ऑफ, ये बोल लो कि आउट ऑफ बॉक्स था, इट इज अनबिलीवेबल, ठीक है, उम्मीद नहीं थी ऐसा क्वेश्चन भी आ जाए, लेकिन आया हुआ है, ठीक है, जिसने पढ़ा होगा ठीक से सिलेबस वही कर पाएगा इसे दोस्तों। चलिए रक्तदाब किसे कहेंगे? उस बल का माप है जिसका उपयोग हृदय यानी हार्ट पूरे शरीर में रक्त को पंप करने के लिए करता है, ठीक है, उसको मापता है, उसका दाब प्रेशर मापता है, वो रक्तदाब होगा। चलिए नेक्स्ट है पादपों के तनों की वृद्धि में सहायक हार्मोन का नाम है बच्चों ऑक्सिन। ऑक्सिन की वजह से वो सहायक हार्मोन है जिसकी वजह से तने तनों की वृद्धि होती है। वंशागति के प्रमुख नियम किसने प्रस्तुत किए? तो मेंडल ने दोस्तों।
नेक्स्ट है खतरे के संकेत का प्रकाश लाल रंग का क्यों होता है? तो प्रकीर्णन के कारण, क्योंकि ये लाल रंग जो है दूर से जल्दी खींच लेता है ना आंखों को, ठीक है, प्रकीर्णन के कारण। नेक्स्ट है आपके पास विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या हो जाएगा? किलोवाट, किलोवाट आवर, ठीक है, किलोवाट प्रति घंटा हो जाएगा, ठीक है, प्रति घंटा, वो घंटा, किलोवाट घंटा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट है इंग्लिश में भी आपको सेम है दोस्तों, इन्हीं को लिखना था, मेंडल मेंडल हो जाएगा। यहाँ पे ब्लड प्रेशर का आपको है ना परिभाषा लिख देना था, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग है ना, same as it is, as it is जैसा हिंदी में लिखा है उसी का इंग्लिश आपको कन्वर्ट करना था, इंग्लिश मीडियम वाले भी देख सकते हैं यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट है यहाँ पर बाकी के क्वेश्चन हम लोग अभी एक्सप्लेन कर देंगे दोस्तों। Okay, thank you for watching this video, I hope you have done very well, thank you for watching.